इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आप YouTube पर अपना personal brand कैसे बिल्ड कर सकते हो। देखो, YouTube पर अपनी प्रेजेंट बनाने में बहुत सारे बेनिफिट हैं। फॉलोअर्स के साथ ऑथेंटिक रिलेशनशिप बिल्ड करने का एक सबसे अच्छा तरीका है क्रिएटिंग वीडियो कंटेंट। यदि आपका गोल है YouTube पर अपना personal brand बिल्ड करना और आपको नहीं पता है कि स्टार्ट कैसे करें, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में यही बताने वाला हूं कि आप अपना personal brand YouTube पर कैसे बिल्ड कर सकते हो। Step number one, pick your niche. एक सबसे बड़े मिस्टेक जो ज़्यादातर लोग करते हैं कि वो YouTube इसीलिए करते हैं कि वो एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं। कुछ लोगों को ह्यूज सक्सेस मिल भी जाती है ब्लॉगिंग और मेकिंग लाइफ स्टाइल वीडियो बनाकर, लेकिन ये अप्रोच आपको हमेशा फेलियर की ओर ले जाता है, क्योंकि आपको कोई जानता ही नहीं है तो आपको लोग देखना क्यों पसंद करेंगे। इसलिए आपको ऐसे लोगों को टारगेट करना है जिनको आपके कंटेंट की ज़रूरत है, या आप ऐसे लोगों के लिए वीडियोस बना रहे हैं जिनकी हेल्प हो सके आपके वीडियोस के थ्रू। अगर आप ऐसा करते हो तो आपको एक लॉयल ऑडियंस मिलेगी जो आपके वीडियोस को देखना भी पसंद करेगी और आपके कंटेंट की रिस्पेक्ट भी करेगी। सीरियसली, अगर आप अपना personal brand बिल्ड करना चाहते हो youtube पर, तो आपको अपने नीच को इम्प्रूव करना होगा। ये था पहला स्टेप, यानी आपको सबसे पहले अपना नीच पिक करना होगा। अब बात करते हैं स्टेप नंबर टू की, सेलेक्ट द बेस्ट कीवर्ड। देखो, YouTube एक सेकेंड लार्जेस्ट सर्च इंजन है और YouTube पर ज़्यादा ट्रैफिक सर्च से ही आते हैं। YouTube पर सभी प्रकार के क्वेश्चन के आंसर्स मिल जाते हैं। यदि आप अपने वीडियोस को कीवर्ड के थ्रू रैंक कराने में कामयाब हो जाते हो तो आपको अपने वीडियोस को कीवर्ड के साथ रैंक कराना पड़ेगा। इसके लिए आपको वीडियोस ऑप्टिमाइज करना पड़ेगा, तभी आपका वीडियोस कीवर्ड के साथ रैंक होगा। वीडियो ऑप्टिमाइज करने के तीन पॉइंट्स होते हैं। जो सबसे पहला पॉइंट है रिसर्च इफेक्टिवली। आपको एक कीवर्ड को प्रॉपर अच्छे तरीके से रिसर्च करना है। आपको पता होना चाहिए कि उस पार्टिकुलर कीवर्ड पे कितनी रीच है, कितने लोग सर्च कर रहे हैं, इसका सर्च वॉल्यूम कितना है, उस पर कंपटीशन कैसा है, हाई है, लो है, कैसा कंपटीशन है। तो ये सारी चीजें आपको उस पार्टिकुलर कीवर्ड के बारे में पता होना चाहिए, तभी आप इफेक्टिव keyword रिसर्च कर पाओगे। डेफिनेटली इसके लिए आपको कुछ टूल्स की जरूरत पड़ेगी। मैं पर्सनली यूज करता हूँ विडआईक्यू, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप चाहो तो वहां से डाउनलोड करके आप भी हेल्प इसकी ले सकते हो। सेकेंड पॉइंट है ऑप्टिमाइज योर मेटा डाटा, यानी कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग। आपको इन तीनों को अच्छे से प्रॉपर ऑप्टिमाइज करके राइट करना होगा। थर्ड पॉइंट है engage with high quality content, यानी कि आपके वीडियोस में एंगेजमेंट भी होनी चाहिए और आपका कंटेंट हाई क्वालिटी का भी होना चाहिए। तो ये तीन पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से आपके वीडियोस की रैंकिंग बेटर होती है। Step number three, promote your YouTube channel. देखो, बहुत से लोग यही सोचते हैं कि केवल वीडियोस ही बनाना काफ़ी होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप YouTube पे अपना personal brand बिल्ड करना चाहते हो तो आपको वीडियोस बनाने के साथ साथ अपने चैनल को प्रमोट भी करना होगा। सबसे पहला फ्री और इजी तरीका यही है कि आप अपने वीडियोस को different different social media platform पे शेयर करो। और जब भी आप वीडियोस को शेयर कर रहे हो तो कोशिश करो कि YouTube के फीचर्स से ही अपने वीडियोस को शेयर करो। यानी जब आप वीडियोस अपलोड करते हो, पब्लिश करते हो, देन आफ्टर आपको शेयर करने का ऑप्शन आ जाता है, वहां से आप अपने वीडियोस को शेयर करो ताकि आपके वीडियोस को एक थोड़ा सा बूस्ट मिल सके।
इसके साथ साथ दोस्तों अगर ज़रूरत पड़े तो आपको अपने वीडियोस पे पेड एडवर्टाइजिंग भी रन करनी पड़ेगी ताकि आपके चैनल पे ट्रैफिक आए, लोग आपके चैनल के बारे में जाने, आपके चैनल पे एक बूस्ट मिले। ये सारी चीज़ें आपको करनी होगी अगर आप चाहते हो अपना personal brand बिल्ड करना तो। फोर्थ स्टेप है Monetize your YouTube channel. देखो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होता है एक क्रिएटर के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप पर्टिकुलर किसी फील्ड में मेहनत करते हो तो आपको लगता है कि आपको भी रेवेन्यू मिलना चाहिए। देखो यहाँ पे एक जो ये तरीका है कि youtube आपके चैनल को Monetize कर देगा, यानी जब आप youtube के थ्रेशोल्ड को कंप्लीट कर लोगे तब वो आपका चैनल Monetize हो गया और एडसेंस के थ्रू आपको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन अगर आपने पहले स्टेप को फॉलो किया, यानी आप एक स्पेसिफिक नीश कंटेंट बना रहे हो, तब आपको एक लॉयल ऑडियंस होगी। उस बेस पे अगर आपका चैनल कोई सर्विस, कोई प्रोडक्ट सेल करता है तो आपकी ऑडियंस उसमें आपको सपोर्ट करेगी, जहां से आपको अच्छा रेवेन्यू मिल सकता है, यानी आप अपने personal brand के थ्रू अच्छा पैसा कमा सकते हो। तो ये होता है मोनेटाइजेशन का स्टेप। एडसेंस हो गया, उसके साथ साथ आप personal brand को अपने Monetize करके पैसा ले सकते हो, अपने प्रोडक्ट या सर्विस को सेल करके। इसके साथ साथ अफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू भी आप पैसा अर्न कर सकते हो। तो ये कुछ स्टेप होते हैं जहां से आप अपने personal brand को ग्रो कर सकते हो और रेवेन्यू अर्न कर सकते हो। I hope दोस्तों आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव है, आप किसी नए टॉपिक पे वीडियो चाहे तो नीचे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। इस वीडियो में बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, have a smile.